नमस्कार दर्शकों मैं एस्ट उसनिया शर्मा आप सभी का दश्या महा दश्या पोग्राम में हार दिख अभी नंदन करती हूँ हम जानने वाले हैं 10 जून 2021 को होने वाले सूर्य ग्रहन के बारे में जेश्ट माह करश्न पक्ष अमावस्या गुरुवार के दिन म्रगशेरा नक्षत्र और व्रशवराशी में यह ग्रहन जो है वह घटेत उने वाला है यह ग्रहन खंडर ग्रास के रूप में उत्री अमेरिका, रूस, मंगोलिया, यूरो, ग्रीन लेंड, कैनिडा का उत्री पूर्वी भाग और चीन के पश्चमी भाग में द्रश्य होगा ग्रहन स्पर्श का समय रहेगा 13 बच के 42 मिनट और 20 सेकंड ग्रहन सम्मीलन 15 बच कर 19 मिनट 48 सेकंड से ग्रहन मध्य 16 बच कर 11 मिनट 56 से ग्रहन उन्मीलन 16 बच कर 53 मिनट से ग्रहन जो समाप्त होगा वह होगा 18 बच कर 41 मिनट और 21 सेकंड पर क्रांती व्रत में युती 16 बचकर 21 मिनट और 29 सेकंड भूम अध्यरेखा में युती होगी 16 बचकर 11 मिनट और 5 सेकंड खग्रास का समय रहेगा 12 बचकर 3 मिनट से 51 धार्मेक द्रश्टी से कोई महत्व नहीं है क्योंकि यह ग्रहन जो है भारत के किसी भी भाग में द्रश्य नहीं होगा इस वज़े से किसी भी प्रकार का यम नियम सू तक आदी मान्य नहीं होगा इसलिए गर्बवती महिलाएं जो हैं गर्बवती बहनें जो हैं उन्हीं किसी भी तरीके के नियम पालन की आवशक्ता नहीं होगी यह जो सूर्य ग्रण है उसका सबसे जादा प्रभाव देखा जाने वाला है वरशब राशी वालों पर जातक हो या जातिका इन दोनों के लिए ही सबसे जादा बुरा प्रभाव देखने को मिलेगा जिनका नक्षत्र मरग शिरा है वरशब राशी वाले उनके लिए यह तो चारों तरफ से ये समय जो रहेगा वो चुनाती फून्व रहने वाला है इन राशी वाले जातकों के लिए उपाय में करना ही ये कि जितना हो सके अनाज का दान करें उतना ही शुब रहेगा इनके लिए